हेलो दोस्तों नमस्कार, आप लोग का स्वागत है फिर से एक और वीडियो में। दोस्तों यह वीडियो में देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे Ahuja की amplifier रखी हुई है, जो कि ऊपर से लेकर नीचे तक छः amplifier है और विथ एक mixer है, मतलब सिंगल mixer है, एक ठो सिर्फ एक mixer है, वो भी stranger का mixer है। और जो भी amplifier है सब Ahuja की amplifier है, ठीक है। और यहाँ पर ये सारे amplifier को आपको हम कनेक्ट करके दिखाएंगे कि किस प्रकार से ये amplifier कनेक्ट होता है। और हाँ गाइज, सबसे पहले बात मैं बता दूं कि एक बहुत सारे मतलब बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट कर रहे थे कि आप डायरेक्ट छः या सात amplifier के साथ इस प्रकार की कनेक्ट करके दिखाओ, ताकि मैं सीख सकूं या तो जान सकूं कि किस प्रकार से होता है। काफ़ी सारे न्यू जो बंदे हैं जो न्यू amplifier लेते हैं उसको काफ़ी सारे दिक्कत होता है जो कि कनेक्ट करने में। तो ये amplifier में हम सिर्फ Ahuja की amplifier कनेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। और आपको दिखाते हैं कितना ईजिली और क्या-क्या होता है इसमें। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, इसमें कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना, क्योंकि लंबी वीडियो होने से ही समझ में आएगा। अगर मैं शॉर्टकट में यहाँ वहाँ कर दूँ तो आपको समझ में नहीं आएगा क्या किसका काम रहेगा और कैसे करना है। सारा डिटेल बाय डिटेल आपको हम बताने वाले हैं। पूरा चीज़ मैं तैयार करके रखा हूँ, देख सकते हो, सारे जैक वगैरह तैयार है हमारे, बस आपको सिर्फ बताना है। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये सारे हमारे amplifier रहने वाले हैं। सबसे पहले तो हम इसका कितना कौन कितना वाट का है ये आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये जो दोनों दिख रहा है ये अढ़ाई सौ अढ़ाई सौ वाट की amplifier है, ये जो दोनों दिख रही है, ठीक है। उसके बाद ये जो दोनों दिख रही है ये है पाँच सौ पाँच सौ वाट की amplifier. अगर विश्वास नहीं तो देख लो, यहाँ पे देख सकते हो इसका मॉडल नंबर, या आप सर्च कर सकते हो, इसका भी मॉडल नंबर देख सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों पाँच सौ पाँच सौ वाट की, ये दोनों अढ़ाई सौ अढ़ाई सौ वाट की है, और ये जो है ये साठ वाट की है, ठीक है। इसका क्या काम है मैं भी अभी सारे डिटेल बाय डिटेल बताऊंगा, वीडियो के लास्ट तक जरूर देखना। और ये वाली जो है ये है हज़ार वाट की, ठीक है, जिसको हम किंग बोलते हैं, Ahuja की किंग ये है, ठीक है। तो देख सकते हो ये सारे सेटअप यहाँ पे हम कुछ इस प्रकार से लगा के रख दिए हैं ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो समझने में, ठीक है। तो इसमें मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि किस चीज़ से आपको क्या से पहले बताऊंगा किस चीज़ से मैं क्या चला रहा हूँ, ताकि आपको पूरी डिटेल बाय डिटेल समझ में आ सके, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये Ahuja की amplifier जो है ये है हज़ार वाट की, और ये हज़ार वाट की amplifier जो है ये हमारी बॉक्स चला रही है, मतलब स्पीकर बॉक्स चला रही है। तो देख सकते हो ये हज़ार वाट की स्पीकर बॉक्स चला रही है, ठीक है। मैंने लिख दिया ताकि आप समझ सको। आप ऐसे ही डायरेक्ट सीरीज कर दोगे लंद फंद ये करके तो फिर आपका जो स्पीकर साउंड वगैरह है उसमें आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है। ताकि मैं एक एक करके समझाऊं ताकि आप लोग को कोई दिक्कत बीच में नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो ये जो है हमारा ये बॉक्स चल रहा है जो कि हज़ार वाट का होने वाला है। तो दो बॉक्स एक बॉक्स, इसमें कोई भी बॉक्स सिर्फ बॉक्स चल रहा है आप मान लो, ठीक है। उसके बाद जो हमारे 500 वाट की amplifier है और ये जो 500 वाट की amplifier है, ये हमारे जो चल रहे हैं ये स्टेज स्पीकर चल रहे हैं। जो स्टेज पर हम हम लोग जो फीडबैक वगैरह बोलते हैं, तो ये दोनों 500 500 amplifier से हमारे फीडबैक चल रहे हैं। अगर एक तरफ से मानो तो छोटे छोटे जो स्टेज पर छोटे छोटे बॉक्स नहीं होते वो चल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये चल रहे हैं। और ऊपर अगर हम चल जाएँ अढ़ाई सौ वाट के एरिया में, तो यहाँ पे देख सकते हो ये हॉर्न चल रही है। अब हॉर्न आपको पता ही होगा कि हॉर्न क्या होता है। जिसको हॉर्न नहीं पता वो ड्राइवर यूनिट या Ahuja का यूनिट जो होता है वही उसी को हम लोग हॉर्न बोलते हैं, आप लोग को भी पता होगा, ठीक है। तो इससे दोनों, ये दोनों से हॉर्न चल रहे हैं, अलग अलग मशीन से चल रहे हैं। मान लो इससे चार, चार इससे चल रहे हैं, चार इससे चल रहे हैं, ठीक है। मान लो आप इसे इस तरह से चल रहा है। यहाँ पे एक हम यूज कर सकते थे, दो रखे ताकि कनेक्ट करके आपको हम दिखा सकें। और ऊपर ऊपर वाला जो ये वाला amplifier है ना, ये वाला, इससे भी मान लो आप हॉर्न चल रहा है, ठीक है। क्या चल रहा है? हॉर्न। बट हम इसे अभी एक्सेसरीज में नहीं ला रहे हैं, ठीक है। इसको इस सिर्फ यहाँ पे रखे ताकि आप लोग समझ सको, ओके। तो कुछ इस प्रकार से सारा चीज़ हम बता दिए किस चीज़ से क्या चल रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हो, ओके। चलिए हम सीरीज करके आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से यह सारे amplifier को हम सीरीज करने वाले हैं। पहले हम इस प्रकार की जैक ले लेंगे जो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आउटपुट इनपुट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे हम इनपुट में लगा देंगे, ठीक है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे हम इनपुट में ये लगा देंगे। उसके बाद जो हमारी एक जैक निकली है वो चल जाएगी भाई साहब हमारे जो 500 वाट की amplifier है इसकी आउटपुट में, ठीक है। डायरेक्ट mixer में इसको लेके नहीं जाना है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि हमने बता रखा है कि ये स्पीकर चल रहा है, स्पीकर बॉक्स चल रहा है, ठीक है। ये स्पीकर बॉक्स चल रहा है और इसमें भी स्टेज बॉक्स चल रहा है, तो स्पीकर ही चल रहा है इससे, ठीक है। ये बेस वाला चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक हमने लाया है, इनपुट से आउटपुट, फिर इनपुट से आउटपुट, ओके। चलिए दिखाते हैं। फिर यहाँ से हमने इसको यहाँ कनेक्ट किया और यहाँ से फिर हम यहाँ यहाँ पे लाएंगे, ठीक है। तो देख सकते हो ये हमारे दो amplifier कनेक्ट हो गए हैं। अब चलो मैं दूसरा करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम इनपुट में इसको डाल देंगे, ओके। और ये जो निकला हमारे गए जैक, ये ये वाली जो जैक जाएगी ये आप डायरेक्ट mixer में आप यहाँ पे डाल दो, ठीक है। ये लेफ्ट राइट आप किसी में भी डाल सकते हो। तो देख सकते हो ये जो हमारी तीनों amplifier जो है वन टू थ्री, ये हमारी कनेक्ट हो चुकी है। इसमें आपको कोई भी शक नहीं रहना चाहिए कि कैसे हुआ और क्या नहीं हुआ, ठीक है। देख सकते हो यहाँ से आपको दिखाते हैं, यहाँ से इनपुट से निकला हज़ार वाट की, ये आउटपुट में गई, फिर इनपुट से निकली और यहाँ पे देख सकते हो आउटपुट में गई, फिर इनपुट से निकली, वो चल गई हमारी mixer में, ओके। कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट कर सकते हो, ठीक है, ईजिली। उसके बाद दिखाते हैं आपको कि इसके बाद हॉर्न की जो कनेक्शन है वो कैसे करनी है। तो हॉर्न को कनेक्शन करने के लिए आपको जैक ले लेनी है और जैक यहाँ पे देख सकते हो ये ये जो हमारी अढ़ाई सौ वाट की amplifier है भैया, ये जैक को ले लेना है और जैक को लगा देना है यहाँ पे, ठीक है। ऐसे करके कनेक्ट कर देना। उसके बाद एक जैक और ले लेना है और ये जैक आपको चल जाएगी यहाँ पे, ओके।
काफ़ी इजीली है गाइज। ओके, फिर एक जैक ले लेनी है, उसके बाद यहाँ पे आपको डालनी है इनपुट से, देखो कुछ इस प्रकार से। और आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, हम इसे अभी इग्नोर कर रहे हैं। ओके, और इसको डाल देनी है। देख सकते हो कि ये कनेक्शन जो है ये मेरा रेडी हो चुका है। ओके, ये मेरा जो amplifier है वन टू थ्री फोर फाइव, ये फाइव amplifier मेरा कनेक्ट हो चुका है गाइस। अब देख सकते हो कितना ज़्यादा मतलब इजी है। ये हमारी हॉर्न चल रही है, याद रखना, क्योंकि ये हॉर्न है, फिर बाद में बीच में मेरे को कमेंट मत करना, ठीक है। ये हॉर्न चल रही है दोनों से, तो मैंने दोनों की जो सीरीज की है वो अलग की है एक चैनल में, ठीक है। एक चैनल में की है ताकि इससे बेस जो है वो कम रहे, थोड़ी सी बेस इसमें कम रहेगी क्योंकि इसमें हॉर्न चल रही है, और इसमें बेस रहेगी क्योंकि ये फीडबैक वगैरह चल रहा है, तो इसको हम अलग दिए हैं, ठीक है। इसको हम अलग दिए हैं और इसको हम अलग दिए हैं, और चलेगी एक ही mixer से, ठीक है। तो कुछ इसी प्रकार से सारा आप चला सकते हो, ईजिली चला सकते हो। इसमें आपको कहीं भी अगर दिक्कत है या मेरी कहीं भी गलती है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं सुधार करने की कोशिश करूँगा। और देखो गाइज, ऐसे ऐसे ही लोग सीखते हैं और सिखाते हैं, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से ये कनेक्शन पूरी रही आज की इस वीडियो में। तो किस किस को कोई किसी चीज़ में डाउट है तो मेरे को कमेंट करके बता देना। यहाँ से निकला, यहाँ आया, यहाँ इन इनपुट से निकला, आउटपुट में आया, इनपुट से निकला, आउटपुट में आया, और इनपुट से निकला जो वो हमारे जो आउटपुट है वहाँ आर लेफ्ट राइट कहाँ पे चल गए, ठीक है। अब यहाँ इनपुट से आप माइक वगैरह निकालो, सॉन्ग वगैरह प्ले करो, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये हमारे कनेक्शन हो चुकी है फुल। तो ये जो कनेक्शन है ये हमारी हो चुकी है, देख सकते हो काफ़ी इजी तरीका है इसका कनेक्शन करने का, खास करके Ahuja में, ठीक है। काफ़ी इजी है। किस किस भाई लोग को समझ में आया ये मेरे को कमेंट में बताना, और ये वीडियो खास करके कैसी लग रही है आप लोग को ये भी बताना, आप लोग को अच्छी लगी या ना लगी ये भी बताना ज़रूर, ठीक है। क्योंकि कमेंट बॉक्स आप लोग के लिए हर बार खाली ही रहता है, देखते हैं। और देख सकते हो कुछ इसी प्रकार से इसका लाइव टेस्ट अभी नहीं कर सकेंगे क्योंकि इतनी इतनी स्पीकर अभी लगाना <laughs> बोलो तो एक मुमकिन सी नहीं है, ठीक है। स्टेज पे जब जाएगा, जब इस प्रकार की प्रोग्राम होगी तो आपको हम तो दिखाएंगे ही लाइव प्रोग्राम, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से अभी के लिए हमने बता दिया है कि आप इस प्रकार से कनेक्शन कर सकते हो, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक से।